safety के करियर में ग्रोथ के लिए या सक्सेस के लिए हमें NEBOSH करना चाहिए या ADIS? ये क्वेश्चन हर एक safety ऑफिसर के मन में होता है कि वो NEBOSH को चूज करे या ADIS. So hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NEBOSH बेटर है या ADIS. मैं कुछ आपको पॉइंट्स शेयर करूंगा जिससे आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि आपको NEBOSH करना चाहिए या ADIS. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। NEBOSH में काफ़ी सारे कोर्सेस हैं, जैसे कि NEBOSH HSW, NEBOSH IGC, NEBOSH IDP। लेकिन जब भी हम अपने मन में NEBOSH के बारे में सोच रहे होते हैं तो हमारे मन में एक ही कोर्स आता है जो कि है NEBOSH IGC। ये ऐसा क्यों है? क्योंकि ये कोर्स काफ़ी पॉपुलर है और काफ़ी वैल्यूएबल है। ऐसे NEBOSH में काफ़ी सारे कोर्सेस हैं, NEBOSH के ऑयल एंड गैस के कोर्सेस हैं, इन्वायरमेंट के कोर्सेस हैं और बाकी सारे बहुत कोर्सेस हैं। लेकिन इसमें हम डिस्कस करेंगे NEBOSH IGC के बारे में, क्योंकि सबसे ज़्यादा डिमांड इसी का है, यही एक पॉपुलर कोर्स है। नेक्स्ट हमारा जो है ADIS, DIS, PDIS। तो देखिए, काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि ADIS, DIS या PDIS different है, तो ऐसा नहीं है। ADIS ये तीनों एक ही कोर्सेस हैं। ADIS को हम बोलते हैं advance diploma in industrial safety. मैं इस वीडियो में ADIS और NEBOSH से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स डिस्कस करूंगा, जिससे आपको देख के आपको खुद डिसाइड करना है कि आपको NEBOSH करना चाहिए या ADIS, क्योंकि आपको खुद को पता है कि आपको गल्फ़ कंट्री जाना है या इंडिया में काम करना है, किस कंपनी में काम करना है, किस फील्ड में काम करना है, तो आपको खुद डिसीजन लेना है। मैं केवल इसके जो पॉइंट्स है वही आपको बता पाऊँगा। तो चलिए वीडियो को आगे ले चलते हैं। फर्स्ट पॉइंट है एलिजिबिलिटी, यानी कौन-कौन एलिजिबल है इस कोर्स को करने के लिए। तो देखिए, NEBOSH के लिए कोई भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, इसके लिए NEBOSH में कुछ भी मेंशन नहीं है। इस कोर्स को कोई भी कर सकता है। NEBOSH में जितने भी कोर्सेस हैं, NEBOSH HSW या IGC, कोई भी कर सकता है। अगर आपको इंग्लिश आता है, आप इंग्लिश में लिख सकते हैं, समझ सकते हैं, तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा ADIS, यानी advance diploma in industrial safety. इसे करने के लिए आपके पास जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो इंजीनियरिंग होना चाहिए या BSc या डिप्लोमा। तो ये अगर तीनों में से कोई आपके पास एक क्वालिफिकेशन है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं ADIS के लिए। नेक्स्ट ड्यूरेशन, यानी NEBOSH या ADIS करने के लिए कितना समय लगता है। तो देखिए, आपका NEBOSH 2 से 3 मंथ में हो जाएगा, with in two and three months. इसमें आपका ज़्यादा लंबा कोर्स नहीं है। और जो ADIS है आपका ये 1 ईयर का कोर्स है, यानी आपके लिए इसको 1 ईयर आपको पूरा देना होगा। नेक्स्ट है फ़ी, यानी इन कोर्स को करने के लिए क्या चार्जेज आपको पे करने होंगे। तो देखिए, NEBOSH आपका अगर करना चाहते हैं, यानी NEBOSH IGC अगर आप करना चाहते हैं तो आपको फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड देना होगा। ये आपका अलग-अलग हो सकता है, अलग-अलग स्टेट्स में, अलग-अलग लोकेशन में, लेकिन एक इसका अप्रॉक्स है फोर्टी टू फिफ्टी के इन इंडियन रुपीज़। नेक्स्ट है आपका ADIS। ADIS भी आप टेन टू थर्टी थाउजेंड में कर सकते हैं। ये भी डिपेंड करता है किस लोकेशन में आपका इंस्टीट्यूट है, किस स्टेट में है, तो अलग-अलग थोड़े वो डिफरेंस हो सकते हैं, लेकिन इसका बेसिक चार्ज इतना ही है।
ADIS के लिए कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेज हैं, जैसे कि R L I C L I है। अगर आप वहाँ से करते हैं तो आपका मैक्सिमम टेन थाउजेंड में आपका हो जाएगा, लेकिन अगर अदर किसी स्टेट से करते हैं तो हो सकता है आपको थोड़ा ज़्यादा पे करना हो। नेक्स्ट पॉइंट है एफिलिएशन, यानी इन कोर्सेज़ को मान्यता कहाँ से मिला है। यानी अगर हम NEBOSH कर रहे हैं तो किस बोर्ड से एफिलिएशन इसको मिला हुआ है, ADIS कर रहे हैं तो इसे कहाँ से एफिलिएशन मिला है। कोई भी अगर हम कोर्स कर रहे हैं, जैसे आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते हैं, टेंथ क्लास करते हैं, तो हो सकता है आप सीबीएसई बोर्ड से कर रहे हो। अगर आप बिहार में हैं तो बिहार बोर्ड से कर रहे हैं, अगर उत्तर प्रदेश में है तो यूपी बोर्ड से कर रहे हैं। तो ऐसे ही NEBOSH कौन से बोर्ड से आपको कराया जाता है। तो देखिए, NEBOSH एक यूके बेस्ड कोर्स है। तो NEBOSH एक इंडिपेंडेंट बोर्ड है जो कि यूके बेस्ड बोर्ड है। ये आपके एग्जाम्स को केवल हैंडल करता है, बाकी जो कोर्सेस है अलग अलग इंस्टीट्यूट्स या कोई भी कॉलेजेस ये कराते हैं। नेक्स्ट है आपका ADIS। तो ADIS के लिए सबसे पहला तो आपका R L I C L I है। उसके बाद अगर आप डिफरेंट स्टेट में जाएंगे तो उसके स्टेट टेक्निकल बोर्ड्स आपको हैंडल करेंगे। जैसे महाराष्ट्र में है एम एस बी टी। मैं एम एस बी टी का नाम क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि वो सबसे पॉपुलर है, आप समझ पाएंगे। नेक्स्ट है कोर्स पैटर्न, यानी इसमें किस तरह से कोर्स आपका कंप्लीट होगा, एग्जाम्स कौन कौन से पेपर होंगे। तो NEBOSH में आपके दो पेपर होते हैं, सबसे पहला है थ्योरी, सेकंड है प्रैक्टिकल। पहले तीन पेपर हुआ करते थे, first theory, second theory and third practical. लेकिन अभी क्या है, एक आपको थ्योरी पेपर करना है, एक आपको प्रैक्टिकल करना है। वहीं आपका ADIS में आपको एट थ्योरीज कंप्लीट करने हैं, आपको इसमें प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है, प्रैक्टिकल देना है, टर्म वर्क है, तो ये सारे इसमें आपको ADIS में है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है जॉब। अगर कोई भी बंदा कोई भी कोर्स कर रहा है तो जॉब को ध्यान में रखते हुए करता है, क्योंकि उसे जॉब भी करना है। तो सबसे पहले देखते हैं अगर आपको इंडिया में जॉब करना है तो NEBOSH की क्या वैल्यू है और ADIS की क्या वैल्यू है। तो देखिए, अगर आप NEBOSH करते हैं और चाहते हैं कि गवर्नमेंट जॉब आप पा लें safety में, तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि NEBOSH गवर्नमेंट जॉब के लिए मैंडेटरी नहीं है। अगर आपने NEBOSH किया हुआ है तो सही है, लेकिन उसका कोई आपका यूज़ नहीं है गवर्नमेंट जॉब के लिए। लेकिन अगर आप ADIS करते हैं तो ये गवर्नमेंट जॉब के लिए काफ़ी यूज़फुल है, इससे आप गवर्नमेंट जॉब ले सकते हैं। इसमें भी काफ़ी सारे और भी ऑप्शंस हैं, लेकिन अगर आप ADIS करते हैं तो ये काफ़ी सिंपल है, आप गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका प्राइवेट जॉब। तो अगर आप NEBOSH करते हैं तो आपका प्राइवेट जॉब में प्लस पॉइंट है, आपके काफ़ी चांसेस हैं कि आपको वो हायर करें। लेकिन अगर आप ADIS करते हैं तो ये भी काफ़ी अच्छा है। इन इंडिया ये मैंडेटरी है। अगर आप इंडिया में जॉब करना चाहते हैं तो आपका फोकस ADIS पे होना चाहिए, ना कि आपका NEBOSH पे। तो सबसे पहले आपको ADIS complete करना चाहिए अगर आप इंडिया में जॉब कर रहे हैं, उसके बाद आप NEBOSH के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एडमिशन। तो देखिए, जो NEBOSH में एडमिशन होता है ये आपका जनरली मार्च, जून और सितंबर में होता है, लेकिन आप किसी भी मंथ में ले सकते हैं, आपका जब भी इच्छा हो, क्योंकि इंस्टीट्यूट्स हमेशा एडमिशन लेते रहते हैं। लेकिन जो इसका ऑफिशियल एडमिशन के मंथ है ये मार्च, जून और सितंबर है। नेक्स्ट है ADIS। ADIS का admission once in a year होता है, यानी साल में एक ही बार होता है। ये आपका जून या जुलाई में होता है।
अगर आप चाहते हैं कि आपको इंडिया में जॉब नहीं करना है, आपको गल्फ़ कंट्री में जाना है, तो आप बेशक NEBOSH करें, लेकिन उसके साथ आपको ADIS भी कर लेना चाहिए, क्योंकि आपके पास वन ईयर का कोई भी डिप्लोमा होना चाहिए safety में। उसके बाद अगर आप NEBOSH करते हैं तो आपके काफ़ी चांसेस है कि आप गल्फ़ कंट्री में इजीली ज्वाइन कर लें। बिना NEBOSH के भी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं या छोटी मोटी कंपनीज़ हैं वहाँ पे आपको जॉब मिल सकता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं किसी भी एमएनसी कंपनी में काम करने के लिए इन द गल्फ़ कंट्रीज़, तो आपको NEBOSH पे फोकस करना चाहिए। नेक्स्ट रिजल्ट, NEBOSH का जो रिजल्ट है आपका टेन वीक्स में आ जाता है और जो ADIS का आपका सेवन वीक्स में रिजल्ट ये आपका शो कर देता है। नेक्स्ट एग्ज़ाम, जो आपका NEBOSH का एग्ज़ाम है एक से दो दिन में कंप्लीट हो जाता है, क्योंकि इसमें केवल दो पेपर हैं, आपका एक प्रैक्टिकल है और एक थ्योरी है। लेकिन ADIS में आपका दो से तीन हफ्ते लग सकते हैं, क्योंकि इसमें आपका काफ़ी गैप्स भी होता है और इसमें आपको art theories, practical, team work ये सब आपको करना है। और इसका जो एग्ज़ाम है NEBOSH का, आप एग्ज़ाम हॉल में जाकर दे सकते हैं। अभी क्या है कि आपको घर से ही देना है, जब से लॉकडाउन शुरू हुआ है आपको ये घर से हो रहा है, तो आप इसको घर से भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। लेकिन जो ADIS है आपको इसके एग्ज़ाम हॉल में जाना ही होगा, आपका जो सेंटर होगा वहाँ पे जाके आपको एग्ज़ाम देना होगा। नेक्स्ट है रिजल्ट चेक। आप NEBOSH या ADIS का रिजल्ट कैसे चेक कर सकते हैं? तो जो NEBOSH का रिजल्ट है आप ऑनलाइन चेक अपने से नहीं कर सकते हैं, या आपको बाई मेल आपका रिजल्ट शो करेगा, या आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ से आपने कोर्स किया है, जो भी इंस्टीट्यूट्स हैं वो आपको बता देंगे। नेक्स्ट आपका ADIS, इस कोर्स का जो भी सर्टिफिकेट है, रिजल्ट है, आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है सीट्स, यानी NEBOSH में या ADIS में आपके कितने सीट्स अवेलेबल होते हैं। तो NEBOSH में सीट का कोई लिमिट नहीं है, जितने भी बंदे चाहते हैं एडमिशन उसमें ले सकते हैं, लेकिन आपका ADIS में लिमिटेड रहता है। तो इसमें जो भी पहले जाता है, जिसका भी सिलेक्शन हो गया, अगर आपका सीट फुल हो गया तो आप उसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो मैंने आपको NEBOSH और ADIS से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स डिस्कस कर दिए हैं। तो अभी आप खुद डिसाइड करें कि आपको NEBOSH करना है या ADIS करना है। Thank you for watching, thanks.